दोस्तों, आमतौर पर ऐसा कहा जाता है कि भारत का सबसे अमीर राज्य महाराष्ट्र है, लेकिन अगर बात की जाए भारत के सबसे अमीर कम्युनिटी की तो वह कम्युनिटी मराठी नहीं बल्कि gujarati लोग होते हैं, चाहे वो अंबानी हो या अदानी हो या फिर अजीज प्रेमजी। भारत में ऐसे चौवन बड़े अरबपति gujarati ही है। भारत में gujarati लोग बिजनेस में कितने सक्सेसफुल है ये बात शायद ही किसी से छुपी हो। और आज gujarati कम्युनिटी देश के वर्कफोर्स में सिर्फ 5% का कंट्रीब्यूशन करती है, लेकिन यही 5% भारत के टोटल बिजनेस का 10% रन करता है और यही 5% भारत से होने वाले 22% फॉरेन एक्सपोर्ट के लिए भी जिम्मेदार है। भारत में तो ये कम्युनिटी बिजनेस में सक्सेसफुल है ही, लेकिन आपको यह जानकर भी हैरानी होगी कि दूसरे देशों में भी ये कम्युनिटी बिजनेस के मामले में सबसे आगे है। एग्जाम्पल के लिए यूएसए को ही ले ले तो आज अमेरिका के पॉपुलेशन में सिर्फ 1% ही इंडियंस रहते हैं और उसमें gujarati की संख्या और भी कम है। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि गुजरातियों की यह छोटी सी संख्या भी अमेरिका के 50% से ज्यादा मोटेल्स को ओन करती है और गुजरात की ही पटेल कम्युनिटी आज पूरे अमेरिका में इस मोटेल बिजनेस को डोमिनेट करती है। इसके अलावा यूएस के साथ ही ब्रिटेन में भी gujarati कम्युनिटी सबसे बड़ी फार्मेसी चेन्स को ओन करती है और इसीलिए आज दुनिया भर में गुजरातियों को भारत के सबसे बेहतरीन मर्चेंट्स की तरह देखा जाता है, जो अपने शांत स्वभाव, सिंपल लिविंग और बिजनेस माइंडसेट की वजह से भारत की सबसे अमीर कम्युनिटी बन गई है। ऐसे में दोस्तों सवाल ये उठता है कि आखिरकार गुजरातियों में ऐसा क्या खास है, उनके पास ऐसा कौन सा तरीका है जो उन्हें इतना अमीर बनाता है। इस सवाल के जवाब के लिए हमें gujarati कम्युनिटी के इतिहास को भी समझना होगा दोस्तों, और साथ ही इसके बाद हम इन प्रिंसिपल्स को भी समझेंगे जिन्हें फॉलो करके gujarati देश की बाकी कम्युनिटी से अलग बनते हैं और आखिर कैसे ग्लोबल बिजनेस या कि ये कहे कि ग्लोबल इकोनॉमी में अपना दबदबा बनाए हुए हैं। लेकिन इन सब को समझने से पहले आइए समझते हैं कि कैसे गुजरात की जियोग्राफी ने इस रीजन को बिजनेस के लिए फेवरेबल बनाया है। दोस्तों, यहां सबसे पहले हमें यह समझना जरूरी है कि आज के समय में वो कौन सी क्वालिटीज है जो gujarati लोगों को बिजनेस में देश के बाकी लोगों से अलग बनाती है। आइए अब इसको समझते हैं। Qualities that make Gujaratis more successful businessman. Gujarat के लोगों के बिजनेस माइंडसेट को समझने के लिए धीरूभाई अंबानी ने एक बहुत ही रिलेटेबल बात कही थी।
उन्होंने कहा था कि अपने सपनों को पूरा करो, नहीं तो कोई और अपने सपनों को पूरा करने के लिए तुम्हें हायर करेगा। और यही बेसिक क्वालिटी है और gujarati के अंदर आपको देखने को मिल जाएगी, यानी कि पैसा कमाने के लिए नौकरी पर डिपेंडेंट ना होना। दोस्तों, क्योंकि गुजरात के इस हिस्से की एक रिच ग्लोबल ट्रेड हिस्ट्री है और उसके लिए उसकी फेवरेबल जियोग्राफी शुरू से ही मौजूद थी, इसलिए वहां के लोगों को ऐसा सोचना उनके लिए फायदेमंद भी साबित हुआ। इसलिए गुजरात में बहुत ही कम लोग ऐसे मिलेंगे जो गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन करते हुए नजर आएंगे। लेकिन गुजरातियों के इस बिजनेस में सक्सेसफुल होने के पीछे कुछ रीजन जरूर है। इनमें से सबसे पहला कारण है उनके पास एक क्लोज कम्युनिटी का नेटवर्क होना। आमतौर पर ऐसा देखा जाता है कि हर gujarati परिवार का कोई ना कोई रिश्तेदार बिजनेस में जरूर होता है, इसलिए अगर कोई नया इंसान बिजनेस शुरू करना चाहता है तो उसे बेसिक गाइडेंस, कैपिटल सपोर्ट और आगे उस सेक्टर में बढ़ने के लिए एक स्ट्रॉन्ग नेटवर्क मिल जाता है। ये सब इसलिए पॉसिबल हो पाता है क्योंकि gujarati कम्युनिटी आपस में बहुत ही जुड़ी हुई है और क्लोज कम्युनिटी के साथ ही साथ गुजरात में इतनी डाइवर्स इंडस्ट्रीज है कि हर नए बिजनेस करने वाले के लिए बहुत सारे रास्ते होते हैं। गुजरात के लोगों में बिजनेस को लेकर अलग सोचना और बिजनेस को प्रॉफिटेबल बनाने के लिए एक जेनेटिक टैलेंट होता है, जिसका सबसे बड़ा कारण यह है कि उनकी अपब्रिंगिंग जिस माहौल में होती है वहां की डेली लाइफ में प्रॉफिट और बिजनेस डेवलपमेंट को ही डिस्कस किया जाता है, जिस वजह से बच्चों का बिजनेस के लिए झुकाव ज्यादा होता है। आमतौर पर ऐसा कहा जाता है कि नई जनरेशन अपने फ्यूचर या करियर के लिए हमेशा एक लोकल हीरो को चुनती है, जो उनके परिवार का कोई सदस्य या फिर उनके इलाके का कोई सक्सेसफुल आदमी होता है। क्योंकि बिहार के केस में एज अ सक्सेस आमतौर पर यूपीएससी का एग्जाम क्वालिफाई करने वालों को माना जाता है, इसलिए बिहार के बच्चों के लिए बहुत से लोकल हीरोज आसपास के आईएएस या आईपीएस अधिकारी होते हैं, जिस वजह से बिहार और उत्तर प्रदेश जैसे राज्यों से हर बार सबसे ज्यादा लोग यूपीएससी क्वालिफाई करते हैं। ठीक उसी माइंडसेट को गुजरात के प्रोस्पेक्टिव में लगाए तो गुजरात की नई जनरेशन के लिए उनके लोकल हीरोज आमतौर से कोई सक्सेसफुल बिजनेसमैन होते हैं और इसीलिए उनकी नई जनरेशन भी उसी के जैसा बनने की कोशिश में बिजनेस को चुनती है। इसके अलावा गुजरात के लोगों के अमीर होने का एक कारण जैन धर्म भी है। जैन धर्म जब चौथी सदी में गुजरात पहुंचा तो उसने वहां के लोगों को खूब प्रभावित किया और आज भी गुजरात भारत में जैन धर्म का एक बड़ा केंद्र है। चूंकि जैन धर्म में शांति, धैर्य और अहिंसा का पाठ पढ़ाया जाता है, इसलिए जरूरी ह्यूमन क्वालिटीज गुजरात के लोगों में भी रच बस गई है और वहां के लोग इसीलिए किसी भी तरह के वायलेंस या फिर झगड़े में इन्वॉल्व नहीं होते हैं और साथ ही साथ उनके भीतर धैर्य बहुत ज्यादा होता है, जिसका फायदा उन्हें उनके बिजनेस में भी होता है। इसके अलावा रिस्क लेना नई और इनोवेटिव टेक्नोलॉजीज के प्रति सजग रहना, किसी भी बिजनेस मार्केट की डेली नीड का हिस्सा बनना, ये वो क्वालिटीज है जो गुजरातियों को देश के बाकी लोगों से बिल्कुल अलग बनाती है। और इसीलिए गुजरात में ऐसी पॉसिबिलिटी रहती है कि कोई नया शख्स जो एक साधारण परिवार से आने के बाद भी अपने लाइफ में india का सबसे अमीर शख्स बनने का पोटेंशियल रखता है। इसलिए दोस्तों ऐसा कहा जाता है कि जो बिजनेसमैन मारवाड़ी से माल खरीदकर सिंधी को माल बेच दे और उसमें भी प्रॉफिट कमा ले, वह gujarati ही हो सकता है। अपनी स्किल और बिजनेस माइंड की वजह से आज gujarati इतने रिच है कि आज पूरे राज्य की पर कैपिटा जीडीपी तीन लाख नवासी हजार तीन सौ बत्तीस रुपए है। भारत में भी gujarati लोग इसी वजह से सबसे अमीर माने जाते हैं। और हाँ, ऐसा भी नहीं है कि वो सिर्फ भारत में ही सबसे अमीर माने जाते हैं, बल्कि भारत के बाहर भी इन्होंने उन इंडस्ट्रीज में भी पैसे कमाए हैं जिसमें वहां के लोकल लोग भी उस इंडस्ट्री को नॉन प्रॉफिटेबल मान चुके थे। जैसे कि हम यूएसए के मोटल बिजनेस के एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। How are Gujaratis successful all around the world? Gujaratis लोगों के ग्लोबल सक्सेस के पीछे सबसे बड़ा कारण यह है कि वहां के लोग बड़े स्मार्ट इन्वेस्टर्स होते हैं और हॉस्पिटैलिटी बिजनेस में उनकी डोमिनेंस उसी बात की गवाही देती है। कहा जाता है कि इंटेलिजेंट इन्वेस्टर वो होता है जो तब सेक्टर में इन्वेस्ट नहीं करता जब सब लोग उस सेक्टर में इन्वेस्ट कर रहे हो, बल्कि वो तब इन्वेस्ट करता है जब लोग उस सेक्टर में इन्वेस्ट करने से डर रहे होते हैं। क्योंकि जिस समय गुजरात के लोगों ने इस मोटल इंडस्ट्री में इन्वेस्ट करना शुरू किया था तब ये इंडस्ट्री काफी लॉस में जा रही थी और अमेरिका के लोग इसमें अपने पैसे लगाने को तैयार नहीं थे, क्योंकि हॉस्पिटैलिटी में जितना खर्च लग जाता है उतना रिटर्न वापस नहीं आ रहा था। लेकिन गुजरातियों को पता था कि एक दिन यह बिजनेस उनको बड़ा रिटर्न देगा और क्योंकि पटेल्स जब इमिग्रेट करके अमेरिका आने लगे तो उन्हें रहने की प्रॉपर जगह की तलाश थी और आमतौर से गुजरात में बड़ी और जॉइंट फैमिली का कल्चर होता है, इसी वजह से अमेरिका में रहने के लिए उन्हें बड़ी जगह की तलाश थी। इसीलिए उन्होंने सस्ते दामों पर मोटेल्स को खरीद लिया, जिसमें आमतौर पर 10 से 12 कमरे होते हैं। और इस परचेसिंग से पटेल की दो प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। पहला, उनके पास रहने के लिए घर की व्यवस्था हो गई और दूसरा, घर के साथ ही साथ उन्हें पास एक प्रॉपर बिजनेस भी आ गया था। जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया कि उस टाइम पर मोटल बिजनेस लॉस में जा रहे थे, इसीलिए हॉस्पिटैलिटी का खर्च बहुत बढ़ रहा था। और क्योंकि हॉस्पिटैलिटी बिजनेस में सबसे ज़्यादा खर्च सर्विस देने वाले लोगों की सैलरीज में जाता है, इसलिए गुजरातियों ने इसका सॉल्यूशन निकाला और उनके परिवार के लोग ही मोटल में हॉस्पिटैलिटी का काम करने लगे, जिसकी वजह से एक सस्ते दाम में मोटेल खरीद लेने के बाद उसे रन करने के लिए ज़्यादा कैपिटल की ज़रूरत नहीं थी और मोटेल से जो भी प्रॉफिट होता था वो एक पूरे परिवार की कमाई होती थी। इसी तरह धीरे-धीरे गुजरातियों ने पूरे अमेरिका के 50% से ज़्यादा मोटेल्स को अपने कंट्रोल में ले लिया। लेकिन gujarati का इस तरह से बिजनेस माइंडेड होना और रिच होना कोई नई बात नहीं है, बल्कि इसकी जड़ें बहुत ही गहरी है, जिसे समझने के लिए हमें गुजरात की फेवरेबल जियोग्राफी और रिच हिस्ट्री को भी समझना होगा। जियोग्राफी ऑफ गुजरात। गुजरात के माइंडसेट के पीछे उनकी जियोग्राफी ने एक बड़ा रोल प्ले किया है और क्योंकि india के वेस्ट कोस्ट में मौजूद गुजरात के पास सबसे बड़ी लंबी कोस्ट लाइन है जो 1600 किलोमीटर की लंबी है, इसलिए गुजरात के साथ उसके लिए सबसे बड़ा जियोग्राफिकल एडवांटेज यह रहता है कि समुद्र तट पर नेचुरल पोर्ट्स भी यहाँ एंशिएंट टाइम से ही मौजूद थे और अर्ली सेकंड मिलेनियम बीसी के दौरान यहाँ इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोथल से व्यापार शुरू किया गया था। यानी इन पोर्ट्स का इतिहास हजारों साल पुराना है, जिस वजह से जहाजों का आना और जाना गुजरात से बहुत आसान रहा था। आपको बता दें कि आज गुजरात में कुल 42 पोर्ट्स हैं, जिसमें से india के दो मेजर पोर्ट्स कंडला और मुंद्रा पोर्ट भी गुजरात में ही है। अब आप कहेंगे कि गुजरात के अलावा भी तो ऐसे बहुत सारे कोस्टल एरिया वाले स्टेट होंगे, तो दोस्तों ऐसे स्टेट ज़रूर है, लेकिन अपनी जियोग्राफिकल लोकेशन की वजह से गुजरात सीधे अरेबियन सी में एंट्री लेता है और साथ ही मिडल ईस्टर्न कंट्रीज के साथ भी सबसे करीब होने की वजह से गुजरात के पोर्ट से मिडल ईस्ट या अफ्रीका पहुंचना बहुत ही आसान हो जाता है और बाकी स्टेट्स के मुकाबले ये सस्ता भी है। इसलिए गुजरात और gujarati शुरुआत से ही अपने ग्लोबल ट्रेड एक्सेस का फायदा उठाते थे और उसके लिए वहां के नेटिव लोग भी जिम्मेदार थे। सी एक्सेस के साथ ही साथ 1,96,000 किलोमीटर क्षेत्रफल में फैले इस स्टेट के पास कुदरत का दिया हुआ बहुत कुछ है, जिसकी वजह से ये स्टेट india के ऑनशोर ऑयल प्रोडक्शन का 55% और नेचुरल गैस का 32.3% अकेले प्रोड्यूस करता है। और साथ ही साथ यह india की सबसे अधिक ऑयल रिफाइनिंग कैपेसिटी वाला स्टेट भी है, जो india की टोटल रिफाइनिंग के 36.6% के लिए जिम्मेदार है, जिसे लार्ज स्केल में बढ़ाने के लिए gujarati के माइंडसेट ने एक बड़ा रोल प्ले किया है। ऑयल और गैस के अलावा गुजरात में बिजनेस और इंडस्ट्री को डेवलप करने के लिए china clay, dolomite, bauxite, fluorspar, gypsum, lignite, silica, copper, zinc और लेड जैसे जरूरी मिनरल्स भी पाए जाते हैं। और साथ ही गुजरात के काठियावाड़ इलाके में आने वाले पोरबंदर में सबसे फाइन बिल्डिंग स्टोन्स भी पाए जाते हैं, जो शुरुआत से ही गुजरात के बिजनेस के लिए काफी ज्यादा वैल्यूएबल एसेट रहे हैं। लेकिन दोस्तों, अगर गुजरात की इकोनॉमी और gujarati के हिस्टोरिकल डेवलपमेंट की बात करें तो इसमें सबसे बड़ा रोल नमक का रहा है और गुजरात देश का 70% से ज्यादा नमक प्रोड्यूस करता है और गुजरात की वजह से आज भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा नमक प्रोड्यूस करने वाला देश है। और ऐसा इसलिए है क्योंकि गुजरात की जियोग्राफी उसके लिए एक ऐसा क्लाइमेट तैयार करती है जो नमक के लिए जरूरी है और इसका अंदाजा यहाँ रहने वाले लोगों ने पहले ही लगा लिया था। आपको बता दें कि गुजरात के कोस्टल रीजन में लगभग पूरे साल ही एरिड या सेमी एरिड क्लाइमेट रहता है और इसी सूखे एटमॉस्फेयर की वजह से ही नमक को सी वाटर एवरेप्शन की मदद से गुजरात में आसानी से प्रोड्यूस किया जाता है। और क्योंकि नमक इंसान की बेसिक और कभी ना खत्म होने वाली डिमांड है, इसलिए गुजरात के लोगों ने इस डिमांड को सप्लाई के जरिए बेसिक बिजनेस एटीट्यूड को डेवलप किया है। नमक के साथ ही साथ गुजरातियों ने एंसाइंट ग्लोबल ट्रेड के लिए जरूरी कॉटन की खेती भी शुरू की थी, जो गुजरात की इकोनॉमी का सबसे अहम हिस्सा रही है। और शुरू से ही यहाँ की काली मिट्टी कॉटन की खेती के लिए मददगार साबित हुई है। इस तरह से आप समझ सकते हैं कि दोस्तों कि coastal areas, natural resources, building stone, salt और कॉटन प्रोडक्शन के लिए परफेक्ट एनवायरनमेंट से ये सब मिलाकर गुजरात की जियोग्राफी को एक परफेक्ट बिजनेस ओरिएंटेड जियोग्राफी बनाते हैं, जिसके लिए यहाँ की लोकल कम्युनिटी शुरू से ही जागरूक रही है। लेकिन उनकी इस जागरूकता की शुरुआत कैसे हुई और कैसे gujarati लोगों ने बिजनेस को अपनी तकदीर बनाना शुरू किया, आइए उसे गुजरातियों की इकोनॉमिक हिस्ट्री से समझते हैं। History and the rise of Gujarati merchants. Indian Ocean में इंडियन किंगडम एंड रूलर्स का एक समृद्ध इतिहास रहा है, लेकिन उस इतिहास में शायद ही कभी अरब सागर के उस पार अफ्रीका की बात होती है। आमतौर पर हम यूरोपियन या ईस्ट एशिया के देशों को ही ट्रेड के नाम पर याद करते हैं, लेकिन अफ्रीका जो ट्रेड हिस्ट्री से इग्नोर होता है, वही अफ्रीका gujarati मर्चेंट्स के राइज का सबसे बड़ा कारण है। आइए अब इसे थोड़ा डिटेल में समझते हैं। दोस्तों, india अफ्रीका एक्सचेंज यानी india और अफ्रीका के बीच ट्रेड मेडिवल एरा से चला आ रहा है। शुरुआत में इन दोनों देशों के बीच टेक्सटाइल और फूड का एक्सचेंज होता था, लेकिन 1392 में गुजरात सल्तनत के एस्टेब्लिशमेंट के बाद एफ्रो यूरेशियन ट्रेड के एक नए दौर की शुरुआत हुई और तभी gujarati मर्चेंट्स जो उस रीजन में ट्रेड को किया करते थे वो अफ्रो यूरोपियन ट्रेड से तेजी से अपना प्रभाव बनाने लगे और यह gujarati व्यापारी गुजरात से अफ्रीका के बीच व्यापार करने लगे, जिसमें गुजरात से वह कपड़ों को अफ्रीका ले जाते और गोल्ड के बदले उसे वहां बेचते, क्योंकि गुजरात के कपड़े बाकी के देशों में भी जाते थे। लेकिन जैसे तैसे gujarati लोगों ने अफ्रीकन गोल्ड और वहां की आइवरीज को india लाना शुरू किया और उन्हें ऐसा लगा कि अफ्रीका के गोल्ड और आइवरीज ज्यादा रिच है। इसी वजह से gujarati व्यापारियों ने सिक्सटीन सेंचुरी तक अपना पूरा ध्यान अरब सागर के जरिए अफ्रीका पर ही लगा दिया। gujarati व्यापारी ऐसा इसलिए भी कर रहे थे क्योंकि गुजरात में इस दौरान अफ्रीकन प्रोडक्ट्स की डिमांड काफी बढ़ने लगी थी, यानी वहां के गोल्ड और वहां से लाई हुई धातुओं से जो प्रोडक्ट्स बनाए जा रहे थे वो काफी वैल्यूएबल हो रहे थे, जिस वजह से गुजरात के एलिट लोग उसकी मांग कर रहे थे।
1500 से 1800 के बीच यही gujarati व्यापारी सिर्फ अफ्रीका से व्यापार करने अमीर हो गए। 1520 में दीव पोर्ट गुजरात सल्तनत का सबसे इंपॉर्टेंट पोर्ट हो चुका था, जो पूरी तरह से gujarati मर्चेंट्स ही चलाते थे और इसी वजह से 1550 में पुर्तगालियों ने इस पोर्ट को अपने कब्जे में ले लिया। लेकिन इसके बावजूद गुजरात की बनिया कम्युनिटी ने अपना दबदबा बनाए रखा। वो बड़े-बड़े शहरों से कॉटन टेक्सटाइल को खरीदने लगे, जिस वजह से यूरोपियन कंपनीज को कॉटन टेक्सटाइल india से बाहर भेजने के लिए gujarati व्यापारियों पर डिपेंड होना पड़ता था और इसी वजह से अहमदाबाद और सूरत जैसे टेक्सटाइल हब्स तैयार हुए। लेकिन एटीन सेंचुरी में ईस्ट india कंपनी के रूल ने गुजरात के लोगों से कॉटन टेक्सटाइल की एडमिनिस्ट्रेशन की पावर को छीन लिया, जो एक तरह से उनके डाउनफॉल का समय था। लेकिन अफ्रीकन देशों से लाया हुआ गोल्ड और आइवरीज गुजरात के लोगों के पास मौजूद था, जिसने एक तरह से उनके डाउनफॉल में उनका साथ दिया। लेकिन गुजरात के लोगों के बीच बिजनेस की आदत को कॉलोनाइजेशन नुकसान नहीं पहुंचा पाया। गुजरात आफ्टर इंडिपेंडेंस। आज़ादी के बाद भी गुजरात का अपना कोई अलग एग्जिस्टेंस नहीं था, बल्कि यह बॉम्बे प्रेसिडेंसी का हिस्सा था। लेकिन एक बड़े आंदोलन के बाद 1960 में यह महाराष्ट्र के साथ एक अलग राज्य बना, जिस वक्त गुजरात की आर्थिक हालत यह थी कि वहां की खेती पूरी तरीके से बर्बाद हो चुकी थी और साथ ही साथ वहां की टेक्सटाइल इंडस्ट्री भी अपने डाउनफॉल चल रही थी। और यही gujarati लोगों ने गुजरात के पोस्ट इंडिपेंडेंस एरा को सबसे मजबूत इकोनॉमी का सफर तय करने के लिए तैयार किया, क्योंकि गुजरात के लोगों के पास सिर्फ नमक बनाने और उसे बेचने के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं था। लेकिन उस समय भी उन्होंने हार नहीं मानी और वहां के लोकल लोगों ने माइंडसेट की वजह से एक नई इकोनॉमिक ग्रोथ में गुजरात की नई कहानी को लिखना शुरू किया, और जिसमें सबसे पहला कंट्रीब्यूशन सूरत की डायमंड इंडस्ट्री का है। जब गुजरात में नए डायमंड ट्रेडर्स दुनिया के अलग-अलग हिस्सों से हीरे लाकर सूरत में उसकी कटिंग और पॉलिशिंग करने लगे, लेकिन डायमंड के साथ ही साथ ठीक उसी समय पर गुजरात में आर्टिफिशियल सिल्क प्रोडक्शन और पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री ने भी अपने पैर पसारने शुरू कर दिए थे और इन सभी इंडस्ट्री की शुरुआत भी सूरत से ही हुई थी। 1970 से लेकर 1980 तक इन तीनों इंडस्ट्रीज के एस्टेब्लिशमेंट हो जाने की वजह से गुजरात की इकोनॉमी में थोड़ा बहुत सुधार जरूर आया, लेकिन अभी भी उसकी ग्रोथ काफी नहीं थी। इसके बाद गुजरात के लोगों ने यह पाया कि जिस इकोनॉमिक ग्रोथ का वह सपना देख रहे हैं उसके लिए उन्हें अलग मार्केट बिल्ड करना होगा, क्योंकि वह दौर जब india भी आज़ादी के बाद तरक्की की नई सीढ़ियां चढ़ने को तैयार हो रहा था, इसलिए नए इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए पावर और एनर्जी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी।
गुजरात में इसी ज़रूरत को देखते हुए लार्ज स्केल इंडस्ट्री को स्टेट में एस्टेब्लिश करना शुरू किया और फिर बड़ी स्क्रीन एंटरप्राइज जैसे कि cement, building materials, electricity production, oil और नेचुरल गैस रिफाइनरी में बड़ी एंटरप्राइज की वजह से देश भर की डेवलपमेंट प्रोग्राम को गुजरात की तरफ बार बार देखना पड़ता था, जिसने गुजरात के फ्यूचर के लिए एक स्ट्रॉन्ग बेस तैयार कर दिया था। और दोस्तों, इसी बेस में गुजरात के आर्थिक विकास को साल 2000 के बाद और तेजी से आगे बढ़ाया गया, जिसमें इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट तो था ही, लेकिन उसमें साथ ही साथ गवर्नमेंट पॉलिसीज की वजह से एग्रीकल्चर भी आगे आकर कंट्रीब्यूट करने लगा और इसमें मोदी गवर्नमेंट का बड़ा रोल रहा। मोदी और बीजेपी के आने के बाद गुजरात को डेवलपमेंट की एक नई दिशा मिली और अब, अब यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि आज़ादी के बाद जो एग्रीकल्चर गुजरात में बर्बाद हो चुका था, वही 1999 के बाद हर साल 9% की स्टेडी ग्रोथ से आगे बढ़ रहा था, जिस वजह से गुजरात भारत का सबसे बड़ा कॉटन प्रोड्यूसिंग स्टेट बन गया था। साथ ही साथ बहुत से कैश क्रॉप्स गुजरात के एग्रीकल्चर का हिस्सा बन गई, जो गुजरात में एग्रो ब्रांड इंडस्ट्री को प्रमोट करने में बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन करने लगे। साल 2002 के बाद से वो सभी इंडस्ट्रीज जो 1970 में इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन तक कुछ gujarati लोगों ने सेट की थी, उन्होंने बहुत तेजी से प्रॉफिट जनरेट करना शुरू किया, जिस वजह से नई केमिकल, पेट्रोकेमिकल और फर्टिलाइजर इंडस्ट्री ने गुजरात में जगह बनाई और इसी वजह से गुजरात india का इंडस्ट्रियल हब है। दोस्तों, अब इंडस्ट्रियल हब होने के फायदे अगर आप समझना चाहते हैं तो आप ये समझिए कि साल 2002 में जहां गुजरात की जीडीपी सिर्फ 17.7 बिलियन डॉलर थी, वो 2022-23 तक पहुंचते हुए दो सौ बयासी बिलियन डॉलर तक पहुंच गई। और ऐसा इसलिए हो पाया क्योंकि गुजरात के लोगों ने अपने स्टेट के पोटेंशियल को समझा और इसी हिसाब से वहां पर बिजनेस खड़े किए। दोस्तों, इस तरह से आप समझ सकते हैं कि गुजरात का इतिहास और वहाँ की जियोग्राफी का प्रभाव गुजरात के लोगों को इस तरह से तैयार करती है कि वह किसी भी ऐसी चीज़ में बिजनेस ढूंढ लेते हैं जैसे आमतौर पर लोग इग्नोर कर देते हैं। और यही कारण है gujarati लोग कुछ नहीं में से भी पैसा कमा लेने की कैपेसिटी रखते हैं। इसलिए भारत के सबसे अमीर लोगों की लिस्ट बिना गुजरातियों के पूरी नहीं हो सकती है। और जिस तरह भारत तेजी से डेवलप कर रहा है उसे देखकर यह भी कहा जा सकता है कि आगे आने वाले समय में दुनिया में सबसे अमीर लोगों की लिस्ट भी बिना गुजरातियों के पूरी नहीं हो पाएगी। तो दोस्तों, अगर आपको भी गुजरात के लोगों के रिच होने की और भी कोई वजह मालूम है तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। और ऐसे ही videos को देखने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और bell icon भी दबाना मत भूलिएगा, जिसके आगे आने वाले videos की जानकारी आपको मिलती रहे। तो इसी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक मुझे दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए आपका अपना YouTube channel knowwithnishith, empowering minds unveiling truths. नमस्कार, जय हिंद, जय मां भारती।